हेलो एवरीवन, जय सिया राम। हमारे हिंदू धर्म में अमावस्या तिथि को बहुत ही विशेष माना जाता है और जिस अमावस्या पर सोमवार पड़ जाए उसी को सोमवती अमावस्या कहा जाता है और सोमवती अमावस्या को करवा चौथ के समान फलदायी माना जाता है। इस दिन पितरों के निमित्त जो है पाठ पूजा की जाती है, उनका तर्पण किया जाता है। साथ ही में इस दिन पीपल की परिक्रमा करने का, दान करने का विशेष महत्व माना जाता है। कुछ जगहों पे तो सोमवती अमावस्या शादी के पहले साल से ही उठाई जाती है, यानी कि सोमवती अमावस्या पे जो दान पुण्य होता है, पीपल की पूजा होती है, वो शादी के पहले साल ही की जाती है। लेकिन कुछ जगहों पे जो है या तो अपनी सास के द्वारा सोमवती अमावस्या को जो है पूजना शुरू किया जाता है, यानी कि अगर आपकी सास वगैरह पहले से पूजती हैं तो फिर वो आपको अपने आगे के लिए दे देती हैं कि अब आप पूजा कर लो, या फिर आप खुद से भी उठा सकते हैं। चाहे आप जैसे भी शुरुआत कर रहे हो, लेकिन शुरुआत करने का एक विशेष जो है महत्व होता है, आपको किस खास चीज से ही इसको जो है शुरू करना होता है। तो आज की वीडियो में हम वही देखेंगे कि जब आप पहली बार सोमवती अमावस्या की पूजा शुरू कर रहे हैं तो आप किन चीजों से उसकी जो पूजा है या जो उसका नियम है वो उठा सकते हैं। मैं वही दिखाने वाली हूँ, तो चलिए देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं थाली लगा लूंगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पूजा के लिए चंदन ले लिया है, तो आप चंदन ले लीजिएगा पूजन के लिए। उसी के साथ साथ देखिए मैंने यहाँ पे रोली ले ली है, तो आप रोली ले लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे रोली ले ली है। साथ ही में कलावा ले लेंगे हम, तो मैंने यहाँ पे कलावा भी ले लिया है। और उसी के साथ साथ परिक्रमा करने के लिए हमें चाहिएगा कच्चा सूत। तो आप चाहें तो खाली परिक्रमा करने के लिए कच्चा सूत भी ले सकते हैं या कलावे से भी कर सकते हैं, तो दोनों अलग अलग भी ले सकते हैं या फिर आप इन दोनों में से कोई एक चीज भी ले सकते हैं। उसी के साथ साथ हम जोत ले लेंगे। तो क्योंकि हम पूजा बाहर करके आते हैं तो यहाँ पे मैं ये मिट्टी का दिया ले रही हूँ, तो आप मिट्टी का ले सकते हैं या धातु का भी ले सकते हैं। तो यहाँ मैंने देसी घी की ये जो है जोत ले ली है, दिया ले लिया है। आप अपने हिसाब से देसी घी का, तिल के तेल का, जो आपको सही लगे वो आप ले सकते हैं। उसके बाद हम भोग के लिए कुछ ले लेंगे। तो मैंने यहाँ पे पूड़े लिए हैं, जो गुलगुले भी कहते हैं कई जगह पे, तो ये ले लेंगे। आप कोई और मिठाई या जो है पेठे की मिठाई वगैरह भी ले सकते हैं। साथ में क्योंकि इस दिन जो अमावस्या होती है और खीर का विशेष महत्व होता है, तो मैंने यहाँ पे खीर भी ले ली है, तो आप खीर भी ले लीजिएगा। उसी के साथ साथ देखिए हम मंदिर में पूजा करने जा रहे हैं तो मैं माचिस भी ले लूंगी। साथ ही में हम कुछ दक्षिणा ले लेंगे। उसी के साथ साथ आप एक लोटा जल भी ले लें, तो आप अपने घर से ही जल लेके जाएं, मंदिर में ना जाके भरें। तो यहाँ पे मैंने एक लोटा जल ले लिया है ताकि हम परिक्रमा करेंगे, पीपल सींचेंगे तो उसके लिए हमें जल भी चाहिएगा। तो यहाँ पे मैंने एक लोटा जल भी ले लिया है। अगर आप पहले से पूजा करते आए हैं तो, तो आप कुछ भी ले सकते हैं, एक सौ आठ चीज। लेकिन अगर आप पहली बार शुरुआत कर रहे हैं तो फिर आपको शुरुआत करनी चाहिए पीपल के पत्तों से। तो हम यहाँ पे पीपल के पत्ते ले लेंगे। तो आप कहीं भी जाके जो पनवाड़ी की दुकान होती है वहां से लेंगे तो आपको आसानी से मिल जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे ये पीपल के पत्ते ले लिए हैं। साथ ही में हमने ले लिया है यहाँ पे धान। तो जो पहली परिक्रमा आपकी होती है ना, वो आपकी पीपल से और धान से ही शुरू होती है। अगर आपने पहले से ही शुरू कर रखी है तो, तो फिर आप जैसे कर रहे हैं और चीज़ें ले सकते हैं, लेकिन अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो फिर आपको पीपल के पत्ते और धान यही लेना होगा। इन्हीं से आपको जो है पहली बार में पूजा करनी होती है, परिक्रमा करनी होती है।
यहाँ पे मैंने जो है चौवन पीपल के पत्ते लिए हैं और धान तो मैंने यहाँ पे ज़्यादा ले लिया है, तो आप धान और पान से करें, चाहे तो आप 108 पीपल के पत्ते ले सकते हैं और 108 ही धान ले सकते हैं, यानी कि दाने ले सकते हैं, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि चौवन आप पीपल के पत्ते ले लें और चौवन आप धान ले लें, तो दोनों के मिला के भी आपके 108 हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप एक पीपल का पत्ता और एक धान ले लेंगे और फिर परिक्रमा करते रहेंगे और फिर उसको चढ़ाते रहेंगे। तो यहाँ पे ये मैंने पीपल के पत्ते ले लिए हैं इस तरह से। और देखिए आप जाके मार्केट में बोलेंगे ना कि धान दे दीजिए, तो वो आप, आपको आसानी से जो पंसारी वगैरह की दुकान पे मिल जाता है वो आपको दे देंगे। तो आप ये इस तरह से ले लें। तो देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया है कि अगर आप पहले से करते आए हैं, आपने कर लिया है, आपने अपनी सासू वगैरह का या किसी भी बड़े रिश्ते ने आपको दिया था और उन्हीं को आप आगे बढ़ा रहे हैं, तो, तो आप किसी भी चीज़ से कर सकते हैं। लेकिन अगर आप शुरुआत करना चाहते हैं तो फिर आप पीपल के पत्तों से ही करें और फिर धान से करें, उसके बाद आप सुहाग की सामग्री से करें, उसके बाद आप चाहें तो जो भी कुछ दे सकते हैं। और सोमवती अमावस्या का बहुत ज़्यादा विशेष महत्व होता है। इस दिन परिक्रमा की जाती है पीपल के पेड़ की। तो अगर आप बाहर जाके पीपल की पेड़ करते हैं तो बहुत ही उत्तम होता है। लेकिन अगर आप पीपल के पेड़ की किसी भी कारण से नहीं कर सकते, नहीं जा रहे हैं बाहर, तो फिर आप घर में जो तुलसा का गमला होता है उसे बीच में रख के उसकी परिक्रमा भी कर सकते हैं। आपको सभी की वीडियोस चैनल पे मिल जाएगी, आप उन सबको भी देख सकते हैं। सोमवती अमावस्या से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस मेरे चैनल पे है, आप उन्हें भी देख सकते हैं, तो आप वो देख लीजिएगा। और आप पहली बार पूजा कैसे करेंगे उसकी वीडियो भी मैं आपको दे दूंगी, आप वो भी देख लीजिएगा। आपको सभी वीडियोस मेरे चैनल पे मिल जाएंगी। और भी पाठ पूजा से रिलेटेड, हिंदू धर्म से रिलेटेड सभी वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगी, उन्हें भी आप ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं, चैनल पसंद आता है, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में जय सिया राम जरूर लिख दें। जय सिया राम।